हेलो एवरीवन, मैं हूँ advocate and law lecturer Pankaj Wadhwani और आपका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल Law Easy में। और एक महत्वपूर्ण टॉपिक आज हम कवर करने वाले हैं। इसका टॉपिक का नाम जो है, ये एक्चुअली एक law का एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है जिसको हम बोलते हैं medical jurisprudence, चिकित्सा न्यायशास्त्र। medical, मेडिको लीगल यानी medical और लीगल का एक बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन होता है। और क्राइम की प्रैक्टिस करने वाले जितने भी एडवोकेट्स होते हैं वो नॉर्मली ये क्वेश्चंस पूछते हैं। तो आज का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हम कवर करने वाले हैं वो ये है hanging, whether it is suicide और वेदर it is homicide, फांसी क्या आत्महत्या है या हत्या है। इसको पता लगाने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहते हैं जो आज इस लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे। As we know that death is inevitable, हम सभी को पता है कि मृत्यु होना अवश्यंभावी है। कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो अमर है। जिस व्यक्ति का जन्म हुआ उसकी मृत्यु निश्चित होगी, पर मृत्यु कब होगी, किस तरीके से होगी, ये चीज़ निश्चित नहीं होती, लेकिन मृत्यु होना निश्चित है। मृत्यु दो प्रकार की है, the death is of two kinds, one is natural जिसको हम प्राकृतिक मृत्यु बोलते हैं, अनदर is unnatural जो अप्राकृतिक मृत्यु होती है। तो ये जो नेचुरल मृत्यु है ये लंबी आयु होने पर, आयु पूर्ण होने पर व्यक्ति की death हो जाती है, या नहीं तो कोई व्यक्ति लंबी बीमारी से ग्रसित है, उस बीमारी की वजह से लंबी बीमारी से उसकी death होती है। ये सब चीज़ें नेचुरल death में आती है और नेचुरल death law का विषय नहीं है, कानून नेचुरल death पे नहीं जाता है। लेकिन ये जो अननेचुरल death है, जो अप्राकृतिक मृत्यु, ये तीन प्रकार से होती है। एक तो होती है सुसाइडल, व्यक्ति खुद, कोई खुद को ही मार दे, आत्महत्या। दूसरी होती है एक्सीडेंटल, यानी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो गया, सड़क दुर्घटना हो गई, करंट लग गया, बिजली गिर गई, सड़क वो छत से गिर गया, तो ये एक्सीडेंटल death होती है, डूब, पानी में डूब गया। और थर्ड वन is homicidal, कोई और व्यक्ति मार दे। तो ये तीनों जो मृत्यु ये अप्राकृतिक मृत्यु होती है, आत्महत्या, दुर्घटना या मानववध यानी Murder. तो ये तीन चीज़ें जो होती है ये अननेचुरल death होती है और ये अननेचुरल death law का विषय है। इन death में इन्वेस्टिगेशन होगी, कानून इसमें इंटरफेरेंस करेगा, इन्वेस्टिगेशन होगी, पोस्टमार्टम होगा, इसकी जांच होगी कि व्यक्ति की death क्यों हुई, to find out the cause of the death, ताकि ये पता लगाया जा सके कि मृत्यु का कारण क्या था। अब when death by the hanging is murder, कब फांसी Murder होती है? नॉर्मली फांसी को लोग suicide के लिए यूज करते हैं और ये सेकेंड मोस्ट पॉपुलर रास्ता होता है suicide करने का। फर्स्ट नंबर पे कंज्यूमिंग पॉइजन आता है। अधिकतर लोग आत्महत्या के लिए पॉइजन का इस्तेमाल करते हैं। पॉइजन मतलब जहर पीकर अपनी death कर लेते हैं, स्वयं को मार देते हैं। लेकिन जो सेकंड तरीका जो मोस्ट पॉपुलर है, एनसीआरबी, हमारे देश का जो एक महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूशन है, national record crime record bureau, इसकी जो रिपोर्ट्स है वो ये कहती है कि, कि it is a second most popular, यानी hanging जो आत्महत्या करने का सेकंड मोस्ट पॉपुलर रास्ता होता है। क्यों? Because it is cheaper, क्योंकि इसमें ज़्यादा आपको पैसे खर्च नहीं करने पड़ते हैं किसी को। ईजियर, ये बहुत आसान होता है, घर में पंखा या जो भी चीज़ अवेलेबल है उस व्यक्ति, उस पर कोई व्यक्ति साड़ी का फंदा, धोती का फंदा, दुपट्टा या रस्सी लगा के ईजियर एंड सर्टन और निश्चित रूप से इसमें मृत्यु हो जाती है। क्यों? क्योंकि ऐसी ऐसी death जो hanging से death होती है वो स्पेशल death होती है। इसको श्वासावरोध, संस्कृत में इसको श्वासावरोध बोलते हैं, श्वास में अवरोध उत्पन्न होना, स्पेशल death. एस्फिक्सियल death जो होती है ये अलग अलग प्रकार की होती है। मेनली इसमें hanging और स्ट्रेंगुलेशन होता है। hanging यानी फांसी या स्ट्रेंगुलेशन यानी गला घोटना। तो इस प्रकार से श्वास में अवरोध उत्पन्न होता है और व्यक्ति की मृत्यु होती है। सस्पेंशन ऑफ बॉडी, इसमें पूरी बॉडी फंदे पे लटक जाती है और जो बॉडी का जो वजन होता है, जो वेट ऑफ the body होती है, उससे पूरा जो नेक होती है, जो गर्दन होती है, वो क्या हो जाती है, कसावट आ जाती है। And blockage of the airways, यानी हवा जाने का रास्ता क्या हो जाता है, बंद होता है। आपको पता है दो नलियाँ होती है अपने गले में, एक होती है भोजन की नली जिसको हम ईसोफेगस बोलते हैं और दूसरी होती है ट्रेकिया। ट्रेकिया मतलब वो नली जिससे हम सांस लेते हैं जो लंग्स की तरफ जाती है। जो ईसोफेगस है वो स्टमक में जाता है। तो इस प्रकार से ब्लॉकेज ऑफ एयरवे होता है और लगभग 15 किलो का वजन ही रिक्वायर्ड होता है इसको ब्लॉक करने के लिए। 15 किलो का भी वजन अगर आ जाता है तो 15 किलो के वजन से व्यक्ति 5 से 10 मिनट में उसकी death हो जाती है। तो अधिकतर जैसा कि मैंने आपको बताया कि hanging use for the suicidal suicidal purpose, लेकिन अनेक स्मार्ट क्रिमिनल क्या करते हैं, किसी व्यक्ति को पहले मार देते हैं, उसको जहर दे देंगे या उसका गला घोट देंगे और उसके बाद उसको लटकाते हैं to misguide the investigating officer in law. Law को मिसगाइड करने के लिए वो उसको लटका देते हैं और उसको Murder को किस रूप में कन्वर्ट करते हैं, वो suicide के रूप में कन्वर्ट करते हैं। इस चीज़ को देखने के लिए मेडिको लीगल आस्पेक्ट जो होता है वो इसी चीज़ को फाइंड आउट करता है। इसमें दो महत्वपूर्ण लोग होते हैं, एक होता है IO, investigating officer of the case, जो केस का अनुसंधान करता होता है, नॉर्मली ये पुलिस होती है, और एक फॉरेंसिक एक्सपर्ट होता है जिसको फॉरेंसिक साइंस का पूरा नॉलेज होता है। वो तीन तरीके से फाइंड आउट करते हैं वेदर hanging is फांसी आत्महत्या है या फांसी हत्या है। तो ये तीन जो कॉलम है, ये पहला कॉलम होता है जब बॉडी लटकी हुई है, अभी क्राइम सीन पर है, यानी बॉडी लटकी हुई है, उसमें ये चीज़ें देखनी पड़ती है। बॉडी को जब उतार दिया जाता है उसके बाद ये चीज़ें देखनी पड़ती है, और आफ्टर उसका जो पोस्टमार्टम होता है उसमें ये ये बातें इंपॉर्टेंट होती है to find out whether hanging is suicide और murder. So first of all crime scene, सबसे पहले व्यक्ति यदि कहीं लटका है तो उसकी क्राइम सीन देखना बहुत जरूरी होता है। क्राइम सीन मतलब घटनास्थल, उस घटनास्थल को मौका मुआयना कहते हैं। मौका मुआयना किया जाएगा, वहाँ के फोटोग्राफ लिए जाएंगे, उसकी गर्दन की डायरेक्शन देखी जाएगी, उसकी जो हाइट है, जो जहाँ पर छत की हाइट है उसको देखा जाएगा, स्टूल देखा जाएगा, आसपास बेड या स्टूल किसके ऊपर वो व्यक्ति चढ़ा था, वो हाइट, फिर रोप कौन सी रस्सी रस्सी का इस्तेमाल किया है, किस मटेरियल का इस्तेमाल किया है वो देखा जाएगा। सस्पेंशन ऑफ बॉडी, बॉडी किस प्रकार से लटकी हुई है वो देखा जाएगा। एंड सस्पेंस सस्पिशियस मटेरियल, जो क्राइम सीन है, जो घटना स्थल है, वहाँ पे कोई संदिग्ध मटेरियल तो नहीं है, वो सब चीज़ें जब्त होती है। ये बॉडी लटक जब लटकी हुई है, जब उसको उतारा नहीं गया तब के ये सीन होते हैं। इसके बाद है जब बॉडी को उतार दिया जाता है तो नॉट देखी जाती है, नॉट यानी गिठान। नॉर्मली जो व्यक्ति खुद suicide करता है वो गिठान यहाँ बांधता है, इस यहाँ पर जहाँ पे उसको तकलीफ ना हो, यहाँ पर गिठाने नहीं बांधी रहती है। लेकिन जो व्यक्ति मर्डरर होता है वो कहीं भी गिठान बांध देता है। नॉर्मली मरने वाला व्यक्ति जो होता है वो सॉफ्ट चीज़ को लेता है। सॉफ्ट चीज़ मतलब मरते समय भी उसको तकलीफ नहीं होना चाहिए, इसलिए वो सॉफ्ट मटेरियल का इस्तेमाल करता है। लेकिन जो मर्डरर होता है वो कोई, कोई भी नुकीली चीज़ और ऐसी ख़राब चीज़ का भी इस्तेमाल कर देता है, इससे भी पता चल जाता है। उसके बाद जब बॉडी को उतारा जाता है उसकी इंजरीज देखी जाती है, क्या उसके ऊपर इंजरीज तो नहीं है, क्योंकि जब व्यक्ति को मारा जाएगा तो वो अपने आप रजिस्ट करेगा, रेजिस्टेंस में उसको स्किन पे इंजरीज आ जाएंगी। तो इंजरीज लिगेचर मार्क है, लिगेचर मीन्स फंदा होता है, फंदे का जो मार्क है उसको भी देखा जाता है टू फाइंड आउट कि ये जो फंदा है उसके मार्क और उसकी जो चोटें हैं क्या वो मैच हो रही हैं कि नहीं। साइन ऑफ वायलेंस, हिंसा के तत्व देखे जाते हैं कि हिंसा हुई। वेट ऑफ बॉडी, शरीर का वजन देखा जाता है, और कितने समय तक hanging टाइम, यानी कितने समय तक बॉडी लटकी थी, क्योंकि जैसे जैसे समय बीतता जाएगा वो लिगेचर मार्क और ज़्यादा घाव गहरे होने लग जाते हैं। इसके बाद होती है पोस्टमार्टम रिपोर्ट। मरने के बाद ये बड़ी इंपॉर्टेंट रहती है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट से हमको पता चलता है कि suicide है कि Murder है। यदि मान लीजिए किसी व्यक्ति ने जहर दिया था तो उसके स्टमक में जहर मिल जाएगा, जिससे हम फाइंड आउट करेंगे कि ये पहले हत्या हुई है, उसके बाद इसको आत्महत्या का रूप दिया गया है। तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट, उसके लंग्स की पोजीशन देखी जाती है। Trachea, I told you trachea is the wind pipe जिसमें से हवा पास होती है, उस ट्रेकिया, उसका ब्रेकेज ऑफ बोन, मरते समय जब बॉडी झुकती है तो इस यहाँ पर जो होती है हड्डियों का ब्रेकेज होता है, ये भी देखा जाता है। फिर स्टमक की पोजीशन, जो स्टमक है उसके अंदर क्या खाना है उस खाने की पोजीशंस भी पता लगाई जा सकती है। तो इस प्रकार एक छोटे से लेक्चर में मैंने आपको ये बताने की कोशिश की है कि कब फांसी हत्या होती है या आत्महत्या होती है। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है और ये व्यक्ति को न्याय और अन्याय देने के लिए ये मेडिको लीगल एस्पेक्ट बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। Thank you for watching my this channel. Kindly subscribe Law Easy.